Hello everyone, आज जम देखेंगे class 8 का exercise 2.3 जो कि हमारा linear equation in one variable से related होगा और previous lecture में में इसका previous जो भी exercise है वो किया हुआ है तो उसका video हमारे link में है जो description box में महाँ पर link है आप वहाँ से देख सकते हैं या फिर playlist में इसका video available है तो आप वहाँ से उस video को जाके देख सकते हैं 2.3 में question में first जो है 3x equal to 2x plus 18 तो यह बहुत ही easy questions है यह plus है इस तरह जाए तो minus में हमने आपको previous questions में बताया था 3x minus 2x equal to 18 और 3x में से 2x minus करेंगे तो हो जाएगा x equal to 18 यह हमारा answer हुआ हम इसको चाहे तो check भी कर सकते हैं चेक कर लेते हैं हमारा result सही है या नहीं है पहले lhs लेंगे lhs में हमारा आएगा 3x यानि 3x का value रखेंगे 18 यह हो जाएगा 54 और आप check करके बनाएगे तो ज्यादा base हो जाएगा यह हो जाएगा 2x प्लस 18 यानि 2 x 18 प्लस 18 और 18 में 2 से multiply रहेंगे 36 प्लस 18 यह हो जाएगा 54 तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारा पास lhs equal to 54 और rhs equal to 54 तो lhs equal to rhs verified अगें question number second देखेंगे 5t minus 3 and 3t minus 5 तो पहले जो variable terms है उसको अलग कर लेते हैं 5t और यह 3t इदर प्लस में है इस तरफाएगा तो minus में 3t equal to minus 5 और यह minus में है उस तरफ जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा प्लस 3 5t में से 3t minus करेंगे तो यह हमारा जागा 2t equal to minus 5 में से minus 3 sorry minus 5 में से plus 3 minus करेंगे तो यह हमारा जागा minus 2 यानि t equal to हो जागा minus 2 by 2 minus 1 यह हमारा answer हो गया इसको भी हम check कर लेते हैं rhs equal to हमारा है 5t minus 3 यानि 5 into t का value minus 1 है minus 3 यानि minus 5 and minus 3 minus 8 यानि 3t 3 into minus 1 minus 5 यानि minus 3 minus 5 यानि minus 3 minus 5 equal to minus 8 तो lhs जो था हमारे पास minus 8 और जो rhs है वो ही minus 8 यहाँ पर lhs equal to rhs हो गया हमें आप लिक देंगे very 5 तो आप इस questions पर not done कर लें अब हम देखे question number 3 5x plus 9 equal to 5 plus 3x तो इसको हम solve करेंगे पहले 5x और यह plus में है इस तरफ कर लेते हैं और 5 छुटा है यह minus है plus है यानि 9 में से 5 सब track करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा 4 बट माइनस में यानि x equal to हो जाएगा minus 4 by 2 minus 2 तो x का value आ गया अब इसको हम check कर लेते हैं lhs equal to 5x plus 9 यानि 5x का value जो है minus 2 plus 9 यानि 5 में 2 से multiply करेंगे 10 minus में plus 9 यह हो जाएगा minus 1 rhs देख लेते हैं 5 plus 3x यानि 5 plus 3 into x का value minus 2 है तो यह हो जाएगा 5 और plus minus minus 6 यानि यह भी हो जाएगा minus 1 तो minus 1 lhs और rhs भी minus 1 इस तरीके से lhs equal to rhs हमारा verified हो गया तो आप इस questions को note कर लें अब हम देखें question number 4 4z plus 3 equal to 6 plus 2z यानि 4z यह plus में इस तरब जाएगा तो minus में 4z में 2z minus करेंगे 2z equal to 6 में से 3 minus करेंगे तो हो जाएगा 3 यानि z equal to 3 by 2 यह हमारा answer हो गया अब इसको हम चेक कर लेते हैं lhs equal to हो जाएगा 4z plus 3 यानि 4 into 3 by 2 z का value हम पूट कर जे 3 by 2 plus 3 यानि 2 से जो हमारा 4 यह 2 बार में कट जाएगा 6 plus 3 equal to 9 अब rhs देख लेते हैं 6 plus 2z यानि 6 plus 2 into z का value 3 by 2 2 to cancel यानि 6 plus 3 equal to 9 तो इस तरीके से हमारा पास lhs जो है 9 आ गया rhs भी 9 आ गया तो हैं आप अमने सकते हैं lhs equal to rhs verified तो आप इसको note term कर लें अब हम देखे हैं question number 5 2x minus 1 equal to 14 minus x तो पहले 2x और यह x जो है minus में है इस तरह बिलेंग तो plus हो जाएगा 14 और यह minus में है इस तरह बिलेंग तो plus 1 यानि 2x और x हमारा हो जाएगा 3x equal to 15 14 और 1 15 यानि x equal to हो जाएगा 15 by 3 x equal to 5 तो x का value आ गया अब इसको हम check कर लेते हैं lhs equal to हो जाएगा 2x minus 1 2 into 5 minus 1 यानि 10 minus 1 equal to 9 rhs देख लेते हैं 14 minus x यानि 14 minus 5 14 में से 5 minus करेंगे तो 9 तो lhs मेरा 9 आ गया rhs 9 यानि lhs equal to rhs यह हमारा very fight हो जाएगा अब हम देखें question number 6 तो question number 6 जो है 8x plus 4 equal to 3 into x minus 1 plus 7 तो पहले इसको हम करेंगे 8x plus 4 और इसको इससे multiply कर लेते हैं तो यह हमारा हो जागा plus 4 अब 8x और यह plus में है इस तरह जाएगा तो minus में 4 यानि 8x में से 3x minus करेंगे तो हमारा हो जागा 5x equal to 0 तो x equal to 0 y5 यानि x equal to 0 अब इसको check कर लेते हैं lhs equal to हो जाएगा हमारा 8x plus 4 यानि 8 into x का value 0 plus 4 equal to 4 चुक्कि 8 में 0 से multiply तो 0 हो जाएगा तो 4 हमारा हो जाएगा अब हम देख लेते हैं rhs 3 into x minus 1 plus 7 तो 3x minus 3 plus 7 यानि 3 into x का value हम रख लेते हैं 0 और 3 में से 7 minus करेंगे तो हमारा हो जाएगा plus 4 यानि यह हो जाएगा 4 तो lhs में जो है मेरे पास हो जाएगा 4 और rhs में 4 तो यहां समले सकते हैं lhs equal to rhs verified आप इसको note down कर लें अब हम देखेंगे question number 7 x equal to 4 by 5 into x plus 10 यह है तो हम इसको ले सकते हैं x equal to multiply कर रहे हैं 4 by 5 x plus 4 में 10 से multiply कराएंगे 14 by 5 यानि जो x वाला term में इसको इस तरह बेज लेते हैं तो x minus 4 by 5 x equal to 40 by 5 यह हमारा हो जाएगा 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 5 यानि 5 x minus 4 x equal to 14 by 5 यानि 5 x में से 4 x minus कराएंगे तो x by 5 equal to 40 by 5 और इसको जब हम cross multiple कराएंगे तो 5 में x से कराएंगे 5 x equal to 40 में 5 से कराएंगे यानि यह हम जाएगा 200 या फिर इसको ऐसे ही लिख लेते हैं ताकि calculation हमारा आसान हो जाए by 5 तो x equal to हो जाएगा 40 into 5 by 5 5 हमारा cancel हो जाएगा यानि x equal to 40 अब इसको हम चेक कर लेते हैं या पर चेक तो हमारा x तो आ गया है lhs equal to जो है वो है x तो x का value मेरे पास आ गया है 40 अब rhs हम देख लेते हैं 4 by 5 into x plus 10 यानि 4 by 5 x 40 है plus 10 यानि 4 by 5 40 और 10 हमारा 50 हो जाएगा और यह हमारा 10 बार में cut जाएगा यानि 4 into 10 equal to 40 तो lhs मेरे पास 40 था rhs 40 इस तरीके से हमारा पास lhs equal to rhs verified अब देखेंगे हम question number 8 question number 8 में हम सबसे पहले ऐसे कर लेते हैं एक एक लगा देते हैं इसके denominator में और इसका lhs 3 हो जाएगा यानि 2x plus 3 equal to इसका lhs 15 हो जाएगा 7x plus 45 again यहाँ पे cross multiple कराएंगे इसमें इससे और इसमें इससे तो यह हमारा जगा 15 2x plus 3 equal to 7x multiply करना है तो 3 into 7x plus 45 5 यह हो गया अब यहाँ पे यह जो है मेरे पास multiply में है यदि हम इस तरफ इसको भेजते हैं तो divide में हो जाएगा यह आसान हो जाएगा 7x plus 45 अब 10x और यह जो है प्लस में इस तरफ जाएगा तो माइनस में 7x equal to 45 minus 15 यानि 10 में से 7 minus करेंगे तो 3x equal to यह हमारा जगा 30 x equal to 10 तो इस तरीके से हमारे पास x का value आ गया आप पहले इसको note down करने तो वाद इसको चेक कर लेंगे अब इसको हम चेक कर लेते हैं तो LHS हम पहले देख लेते हैं LHS equal to 2x by 3 plus 1 यानि 2x का जो value है मेरे पास 10 आया है by 3 plus 1 तो यह हो जागा 20 by 3 plus 1 बटापर का जोड करेंगे तो यह हो जागा 3 20 plus 3 यानि 23 by 3 अब देख लेते हैं RHS तो RHS जो है हमारा 7x by 15 plus 3 यानि 7 into x का value 10 है by 15 plus 3 यानि 17 by 15 plus 3 बटापर का जोड करेंगे तो यह हो जागा 15 17 plus 45 यानि यह हमारा हो जाएगा इसको जब हम add करेंगे तो 115 by 15 और यह हमारा 5 के table से 3 बार में कट जाएगा और यह भी हमारा 5 के table से 23 बार में कट जाएगा तो यहाँ पर LHS जो है 23 by 3 और RHS जो है 23 by 3 यानि LHS equal to RHS यह हमारा verified हो गया तो आप इसको नोटां कर लें यानि 3 Y equal to 26 में से 5 माइनस करेंगे 21 by 3 यानि Y equal to 21 और यह मल्टिप्लाई में यह जातो डिवाइड में यानि 3 into 3 तो 3 से हमारा 7 हो जाएगा यानि Y equal to 7 by 3 अब इसको हम चेक कर लेते हैं LHS 2Y plus 5 by 3 यानि 2 into Y का वेलू जो है 7 by 3 plus 5 by 3 यानि यह हो जाएगा 14 by 3 plus 5 by 3 LCM लेंत हो जाएगा 3 यानि 14 plus 5 19 by 3 अब देख लेते हैं RHS 26 by 3 minus Y 26 by 3 minus Y का वेलू है मेरे पास 7 by 3 है 3 26 minus 7 और 26 में से 7 minus करने तो जाएगा 19 by 3 तो इस तरीकिसता हमारा पास LHS 19 by 3 और RHS 19 by 3 तो यहाँ पे हमारे पास LHS equal to RHS verified आप इसको पहले नोटाओं कर लें अब हम देखेंगे question number 10 3 M equal to 5 M minus 8 by 5 तो 3 M और यह इसको कटा भी सकते हैं वर हमें verify करना तो verify कर लेते हैं check 3 M यानि 3 into M का value 8 by 10 यानि 24 by 10 इसको जागा 3 में से 1 2 by 10 तो इस तरीके से मरे पास LHS जो है LHS 24 by 10 और RHS 24 by 10 आ गया तो हम इसको और भी कटा के simple भी कर लेते हैं या फिर नहीं पर भी शोर सकते हैं यहां पहले देते हैं LHS equal to RHS आप इसको चाहिए तो simplest form में तोड़ सकते हैं verify आप इसको नोटाओं कर लें आप आप